दोस्तों, अगर हम एक कढ़ाई में डेढ़ से दो लीटर दूध डाल के अच्छी तरह से इसको उबालेंगे और गाढ़ा करेंगे, साथ में एक कप यानी कि 300 ग्राम चीनी भी इसके अंदर हम डाल देंगे और अच्छे से उबालते हुए इसको गाढ़ा करेंगे। साथ में इसमें नींबू का रस या फिर विनेगर इस तरह से छिड़क देंगे ताकि ये दूध दानेदार हो जाए। उसके बाद इलायची का पाउडर डाल लेंगे और अच्छे से एक घंटे तक हम इसको बिल्कुल उबालते हुए एकदम इस तरह से गाढ़ा कर लेंगे। फिर एक चम्मच घी डाल के बिल्कुल अच्छे से दो तीन मिनट तक पकाएंगे जब तक कि ये इस तरह से पानी सूख ना जाए इसका। उसके बाद एक कोई भी ग्रीस की हुए ट्रे में या टिन में कोई भी डाल के इस तरह से इसको फ्लैट कर देंगे। गरम गरम ही डालना है, कवर करके चार से पाँच घंटे के लिए रखेंगे। उसके बाद निकाल के इसको हम कट कर लेंगे और ये आपका बिल्कुल हलवाई जैसा दानेदार मिल्क केक बनके रेडी है।